अगर आप यहाँ पर गेमिंग कम्यूनिटी में नए हो या अगर आप में गेमिंग करने की सोची होगी और आपके पास बजट सेग्मेंट का PC है ना तो आप कभी यहाँ पर मन किया होगा चलो यार चलते हैं गेमिंग पेरिफरास भी खरीद लेते हैं तो बी ओनेस मैं आपको बता हूँ आज के टाइम पर गेमिंग पेरिफरास ना बहुत ही ज़ादा महंगे आते हैं और अगर आप यहाँ पर जिसे मेकानिकल कीबोर्ड लेने जाते हो तो यह अच्छे मेकानिकल कीबोर्ड भी 3000 रुपय का आता है हेडफोन भी यहाँ पर 2000 करते हैं मिसाल की तौर पर यहाँ पर मेरे पास एक कॉम्बो जो कि है पोसाइडन M2 जो कि आता है गेम डियास की तरफ से अब यह गेमिंग कॉम्बो करेंटली मार्केट में 2700 रुपय के आसपास मिलता है तो मैंने सुचा क्यों ने चले यार इसे रिव्यू किया जाए क्य गेमर सो लेट्स बिगेंड बट बिफोर दाट इस वीडियो स्पॉंसर्ड बाइ विंडो की डॉट इन अगर आप यहाँ पर चीप में विंडो की डॉट इन का लाइसेंस खरीना चाहते हैं तो आप विंडो की डॉट इन को चेक कर सकते हैं यहाँ पर आपको OEM की 700 रुप में देखने को मिल जाती है वही अगर आप हमारा कूपन को यूज करते हैं TIBG 350 तो हाँ पर आपको अडिशनल डिसकाउंट भी देखने को मिल जाएगा वीडियो की डिस्क्रिप्टियो में इस वेबसाइट का लिंग और कूपन को दिया हुआ है आप मेंसे जो लोग इंट अब यहाँ पर मैं आपको एक बात बदाना चाहता हूं इस कॉम्बो को लग बग मैं एक हफते से यूज कर रहा हूं तो यहाँ पर मैंने सारी परिफेरस को अलग अलग थोड़ा सा रिव्यू करने की सोचा है कि अगर आप माउध यूज करते हो तो कैसा एक्सपीरेंस होत किसी बही चीज को कंट्रोल नहीं कर सकते अब चाहें माउस की DPI हो या हेड-सेट का RGB कलर को या की बोर्ड का RGB कलर ओ तो जितना भी काम होता है के वाल यहीं से ही होता है केवल बटन से ही आप सब कुछ कंट्छर कर सकते हो वह यहाँ पराद करते हैं फÈले परिफेर पार स् अच्छी लगी यहाँ पर आपको multiple dpi का support देखने को मिलता है हाला कि यह चीज मेंशन नहीं है कि maximum कितना देता है minimum कितना देता है केवल यहाँ पर आपको 4 dpi देखने को मिलती है आप सबसे कम यह बीच में इसका कुछ भी चूस नहीं कर सकते हो तो यहाँ पर मुझे एक फोटा सा downside लगा हाला कि अगर softer support दे देते ना तो best mouse यह रहता grip wise मैं आपको बता हूँ grip इस mouse की काफी अच्छी है दूसरे peripheral के बारे में अगर मैं आपको बता हूँ है यहाँ पर इसका headset headset जो को आप देखने को मिलता है वह तूबी ओनस काफी अच्छा लगता है इस headset में आपको बैंड देखने को मिलता है metallic band है और काफी dv है headset जो यहाँ पर आपको देखने को मिलता है वो काफी light है, आप इसको आराम से पहन के एक दू घंटे की movie आराम से निप्टा सकते हैं आपको कोई issue देखने को नहीं मिलेगा air cup क्यों यहाँ पर आपको देखने को मिलता है budget segment की gaming करने के लिए ठीक है आप यहाँ पर इस headset को पहन के gaming कर सकते हो वहीं यहाँ पर आपको RGB का भी support देखने को मिल जाता है RGB को चलाने के लिए यहाँ पर आपको USB port का यूज़ करना पड़ता है third peripherals के बारे में आपको बताओ जो कि है mousepad mousepad यहाँ पर बहुत ही चोटा सा और बहुत ही basic है उसके बारे में आप बताने को ज़्यादा कुछ है नहीं बस अपना काम करवा देता है बस इससे आदा आपको इससे expect कर भी नहीं सकते हैं last में यहाँ पर जो सबसे बड़ी चीज़ है वो है यहाँ पर keyboard keyboard जो यहाँ पर आपको देखने को मिलता है वो एक gaming keyboard है इस keyboard में यहाँ पर जो आप सबसे पहली चीज़ नोटिस करते हो यहाँ पर इनके macro keys तो अब यहाँ पर अगर आप game खेलते टाइम sound कम करना चाहते हो mute करना चाहते हो या बढ़ाना चाहते हो direct आप keys कही use करके आप कर सकते हो आपको pause नहीं करना पड़ेगा अपने game को यह चीज़ मुझे अच्छी लगी इस combo में यहाँ आपको keyboard देखने को मिलता वो कोई mechanical keyboard नहीं है to be honest आपने भी यह चीज़ expect नहीं करी होगी कि यहाँ पर आपको mechanical keyboard देखने को मिलेगा अगर आप यहाँ पर थोड़े से RGB के fan हो तो इस keyboard में आपको RGB देखने को मिलती है हाला कि कोई effect देखने को नहीं मिलता केवल plain RGB है जिसको कि आप customize भी नहीं कर सकते है एक चीज़ मुझे यहाँ पर इस keyboard में बहुत खराब लगी कि अगर आप कोई भी keys को दबाना चाहते हो न तो इस key को center से दबाईए अगर आप side से दबाते हैं तो यह key दबती नहीं है और बहुत ज़्यादा ताकत भी लेती है मिसाल के तोर पर हो गया shift की गेम खेलते टाइम अगर आप थोड़ा सा तेज़ भागना चाहते हो और अगर आप shift की दबाते हो न तो मुझे shift की में काफी ज़्यादा problem देखने को मिली है जो कि यह बहुत important key होती है मेरे नजर में और अगर आप PC gaming करते हो तो आप shift की का importance तो आप जानते ही हो shift की में मुझे काफी ज़्यादा problem हुई है बाकी यहाँ पर जो से keys का feel है वो बस average है बस average में आपको बता रहा हो मतलब की 2200 रपावला अगर आप keyboard खरीते हो न तो जो feel आपको वो provide करता है आपको यह भी provide करता है ज़्यादा कुछ आप expect मत करिएगा कि वो look आपको अच्छा provide करता है और एक चोटा सा कौन मुझे है आपको यह भी लगा इस keyboard में कि इस keyboard में जो tilt है न वो बिलकुल ना के बराबर है मतलब कि अगर आप थोड़ा सा type करना चाहते हो और थोड़ा सा आप tilt prefer करते हो न तो वो इस keyboard में आपको देखने को नहीं मिलने वाली बहुत ही flat यह keyboard है क्योंकि मेरी लेकिन से थोड़ा सा अच्छा नहीं है तो यार add दिन अगर मैं conclusion के बारे में बताओ 2700 अरब है अगर आप यह combo खरीद रहे हो न तो आप अपने expectation को थोड़ा सा कमी रखना जादा मदर रखना look यह भले ही आपको अच्छा provide करता है लेकिन quality न उतनी अच्छी नहीं है जो आप price यहां पर pay कर रहे हो और वहीं अगर आपकी priority आजी भी नहीं है आप थोड़ा से quality वाले preference लेना चाहते हो मैं 25-100 रुपए के अंदर आपको ऐसे peripherals का link वीडियो के डिस्कित्थे में दे दूँगा जो कि at least इससे better आपको experience प्रवाइड कर देंगे हाला कि उनमें RGB नहीं होगी वेल तो दोस्तों यह था मेरा review GameDS का Poseidon M2 का आई होप आपके लिए review helpful रहा होगा अगर आपको यह review अच्छा लगा हो तो उस फीडियो को बस जल्दी से like करें subscribe करें हमारे इस channel लग लाते रहते हैं से daily awesome content तो अन तक दिखने के लिए thank you